नमस्कार आप देख रहे हैं सब्ते खबर में हूँ आपके साथ प्रमूदियास। नागमंसी जिला सरी जो कतकाली आदिन जाती कल्याण अबाग के अधिकारी थे जिन्होंने ठेकेदार को अनुशित लाप पहुचाते हुए तीन करोड़ से अधिक घफला घुटाला किया है और जो छात्रावस की मरम मत्ती निर्मान कारे था उसमें एक ही ठेकेदार को लाप पहुचा गया है कार भी अधूरा छोड़ दिया गया और अमाना किस्तर का कारी के गया है इस पूरे मामले में हम बात करेंगे डियस पी सुनिल तालान जी से हमारे पूलिस अधिक्षक महदै शरी अनिल उशकर्मा जी को शिकायत प्राप्त हुएती की देवास जिले में अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के छात्रावासनों की मरम मत हेतु काफी धन्रासी करीब 3.28.18.000 रुपे आवंटित हुए थे वर्ष 22-23 में तो वो जिला सयोजक्ते महाँ पर सूरिवनसी जी तो विवेक नागवंची उनके द्वारा एक प्राइवेट ठेकेदार है राजन दूबे उनसे सभी चौपन होस्टलों में उनके द्वारा उसी ठेकेदार से काम कराया गया इसके लिए उन्होंने ना तो कोई टेंडर जा बउकि है है उन्होंने सभी अधिखशक हो को जो चोत्रावास अधिक स्वाइआ है को संदेश भिजबाया और मीटिंग में कहा मौखिक रूप से कि आप इसी राजन दूबे से काम रहा हैं और इसको भुक्तान करें और इसको भुक तो जो चोत्रवास अधिक्षक थे चौ जिसमें की विवेक नागवनशी और ठेकेदार राजन दुबे के साथ करीब उन पचास अधिकारी कर्मचारी जो चात्रवास अधिक्षा के रूप में तेनाथ थे वो और आफिस के जो सहयक थे उनके ऐसे करके 51 लोगों पर F.I.R. दर्ज की गए तो राशी की वसूली की कार अधित में और विवसंबंदित विभाग द्वारा इसमें आवश्यक कदम उठाए जाएंगे हमारे द्वारा तो इसमें F.I.R. दर्ज की गई है और इसकी अब विवेचना की जाएगे जो अधूरे भवन निर्माने वो भी पूरा का रावत है देकेदार की जब शिकायत ह दिफ्चा को ने नहीं कराया और प्रक्रिया में भी उन्होंने गल्ती करते हुए एडवांस बुक्तान चात्रावास की मरमत राशी का ठेकेदार को कर दिया था इसलिए इसमें F.I.R. हुई है कारे मुझे लगता है कि आदे से अधिक इस्सा में हो चुका होगा और इस बा प्रक्रिया और इस बार